बेतिया में जहरिली सराव से मौते हुई है उसके लिए जो जिमवार लोग है उन पर करवाई हो सराव माफिया को सरकार सरंग्छन दे रही है और मिर्तकों के परिजनों को सरकार मौवजा दे मौस्कार नीश फोनिशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ बंदना माले के तरफ से सदन के बाहर परदर्सन किया जा रहा है हम बात करने की कोसिस भी करेंगे कि आखिर आज कौन से ऐसा मुद्ध है जो सरकार को जो है आप लोग घेरने वाले हैं और देख सकते हैं कि माज म सचीयों पर जो लाठी चार्च हुआ है दोसी अधिकारियों पर करवाई हो और उनकी जायज और लोकतांत्रीक मांगे को ये सरकार मानें पूरे मिथलांचल और सिमांचल में हर साल बाढ़ आते हैं और सैकड़ों लोगों की जानमाल की छती होती है उसकी अस्ताई समधान क पिए जाय बेतिया में जहरीली श्राव से मौते हुई है उसके लिए जो जिमोवार लोग हैं उन पर करवाई हो सराम आफिया को सरकार सन्क्षन दे रही है और मिर्तकों के परिजनों को सरकार मुआउजा दे किसानों को गुलाम बनाने वाली देश में कमपणी राज, कर्परेट राज अस्थापित करने के लिए किसान और क्रिसी विरोधी जो तीन क्रिसी कनून है सरकार उसे वापस ले मोधी सरकार के व्रुद्ध किसानों की लडाई चल रही है सेकड़ों किसान सहीध हो चुके हैं सरकार उनके उपर जो तीनों क्रिसी कानून है वापस ले दूसरी बात है जो महत्पुन सवाल है अभी मैं फोटो मांगाया हूं जवाब के साथ स्वास्त से समंधित आज मेरा ए का मांग विहार सरकार में विधान सभा से प्रस्ताव ला करके उन कानूनों को रद करने का मांग हमारा विधान सभा में उठेगा हम देख रहे हैं कि आठ महीने से किसान अंदोलन पर हैं लेकिन किंद सरकार पीछे हटने को तयार नहीं है उनके खिलाप दमन का रुक लिए हुए हैं साथी साथ बिहार जो लगातार बाढ़ के चपेट में रहता है इस साल भी बाढ़ की स्थिती बंते जा रही है लेकिन सरकार का इस पर कोई ठोसी उजना नहीं है तो बाढ़ के मुद्दे को भी हम प्रमुक्ता के साथ उठाएंगे बिहार में दारू बंदी का गोशना कर चुकी है दावा करती है कि सराब बंद है लेकिन हम देख रहे हैं कि लगातार गरीबों को सिर्फ इस नाम पर प्रतारित किया रहा है उन्हें गिरफतार किया रहा है लेकिन बड़े लोग जो दारू माफिया है सराब माफिया है उनको सरकार बचाने में लगी है किसानों को गुलाम बनाने वाली देश में कमपनी राज, कॉरप्रेट राज अस्थापित करने के लिए किसान और किसी विरोधी जो तीन किसी कनून है सरकार उसे वापस ले मोधी सरकार के व्रुध किसानों की लड़ाई चल रही है सेकड़ों किसान सहीध हो चुके हैं सरकार उनके उपर जो तीनों किसी करून है वापस ले दूसरी बात है जो महत्पुन सवाल है अभी मैं फोटो मांगाया हूँ जवाब के साथ है स्वास्त से समंधित आज मेरा एक सवाल का जवाब है मंत्री महोदेश श्री मंगल पांडी जी का आज़ा है